ओके, तो टोटल PROBABILITY थ्योरम देखते हैं। टोटल PROBABILITY थ्योरम, इसके बेस्ड हमने क्वेश्चंस भी कराए हुए हैं। एक्सरसाइज 13.3 आपको होमवर्क दिया गया था, लेकिन मैं उसको आज डील नहीं करूंगा because 13.3 में टोटल PROBABILITY से, टोटल PROBABILITY से और बेस थ्योरम दोनों पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, तो एक साथ ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज हम लोग बेस थ्योरम भी देखेंगे कि बेस थ्योरम क्या होता है, एंड then उसके बाद ट्री डायग्राम से क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे वो देखते हैं, एंड then random variables क्या होते हैं। लेट्स कि इतना हो पाए आज, आज के दिन। तो देखिए टोटल PROBABILITY थ्योरम क्या होता था। टोटल PROBABILITY थ्योरम कि अगर E1, E2, EN ये, ये क्या होते थे, n म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव इवेंट्स होते थे। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब होता था कि पेयर वाइज डिसजॉइंट्स हो, यानी कि किसी भी दो इवेंट्स का, that means sets का बोल सकते हैं, E I intersection E J अगर हम ले ले ई जे, तो वो क्या होना चाहिए था भाई, 5 होना चाहिए था, सही। और जितने भी हमारे पास E one, E two, E N हैं उसका अगर यूनियन ले ले, E one union E two union up to union E N, तो ये आपको टोटल का टोटल सैंपल स्पेस यहाँ पे मिल जाए, because सैंपल स्पेस जो है यहाँ पर यूनिवर्सल सेट की तरह, अ, ट्रीट किया जाता है, तो ये होता है। तो अगर इस इवेंट, इन सभी इवेंट से एसोसिएटेड कोई एक इवेंट ए है, तो उस इवेंट ए की जो PROBABILITY होती थी वो होता था probability of the first event, यानी E one into probability of the event A whenever E one has already been occurred plus probability of E two into probability of A by E two. इस तरह से हम लोगों ने देखा था टोटल PROBABILITY थ्योरम, और इस पर बेस्ड हम लोगों ने क्वेश्चंस भी किए थे, इस पर बेस्ड हम लोगों ने क्वेश्चंस भी किया था। तो आज देखते हैं बेस थ्योरम क्या होता है। बेस थ्योरम कह रहा है कि अगर आपके पास E one, E two, E N, N non empty events है, नॉन एम्प्टी इवेंट्स का मतलब कि भाई कोई ना कोई एलिमेंट होना चाहिए इसमें, which constitutes a partition of set। क्या करता है वो, पार्टीशन ऑफ सेट्स का फॉर्मेशन करता है या कॉन्स्टिट्यूट करता है। तो देखिए कोई भी सेट या कोई भी, अ, सेट ऑफ इवेंट्स अगर वो कॉन्स्टिट्यूट करता है अ पार्टीशन ऑफ सेट, तो इसका मतलब ये हो गया कि वो तीन कंडीशंस को सेटिस्फाई करना चाहिए। पहला ये होना चाहिए, देखिए इसको लिखेंगे कि whenever n sets of event या whenever n sets are form a, a partition of sets, then those sets can can be satisfied following conditions. पहला ये होना चाहिए कि कोई भी दो इवेंट्स, दो इवेंट्स का इंटरसेक्शन जो है वो फाई नहीं मिलना चाहिए। पहला ये हो गया। दूसरा ये कि सभी का यूनियन ले ले, E one union E two union up to E N, E N, ये आपको टोटल का टोटल सैंपल स्पेस दे दे, और कोई भी प्रोबेबिलिटी ऑफ द इवेंट ले रहे हो ई आई, ये आपको नॉन जीरो मिलना चाहिए। क्या होना चाहिए? जीरो नहीं होना चाहिए, that means greater than zero होना चाहिए। यानी कि एक तरह का क्या है, एक तरह का देखिए कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव इवेंट्स है। तो दूसरे टर्म में देखिए, किसी ने पूछा था लास्ट टाइम में कि सर पार्टीशन ऑफ सेट्स का मतलब क्या होता था, या म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव इवेंट्स के बारे में पूछा था, तो दोनों ही यहां से क्लियर होने चाहिए। अगर कोई इवेंट, सेट ऑफ इवेंट जो है वो पार्टीशन ऑफ सेट्स को कंस्टिट्यूट करता है, तो ये तीन कंडीशंस को करना चाहिए। और दूसरे केसेस में कह सकते हैं कि अगर E one, E two, E N up to E N, ये क्या है, एन इंडिपेंडेंट इवेंट है जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव इवेंट्स है, तो ऑब्वियसली ये दोनों इवेंट्स क्या होने चाहिए, ये दोनों फर्स्ट टू जो कंडीशंस है वो सेटिस्फाई करना चाहिए। ठीक है, तो देखते हैं इसका, इसमें जो कह रहा है कि if E one, E two, E three up to E N, N events है जो पार्टीशन ऑफ सेट्स को कंस्टिट्यूट करते हैं, जिसका सैंपल स्पेस एस है, तो कह रहा है कि if E one, E two up to E N are pair wise disjoint, ठीक है, that is, इसका मीनिंग भी लिख दिया है यहाँ पे, पेयर वाइज डिसजॉइंट हो और सभी का यूनियन लेने पर सैंपल स्पेस मिल जाए, और इससे कोई एक नॉन क्या बोलते हैं, नॉन जीरो इवेंट क्या हो, यानी कि कोई एक इवेंट है जो नॉन जीरो प्रोबेबिलिटी के साथ है, वो एसोसिएटेड है इन सभी इवेंट से। तो आपको दिख रहा होगा कि जितने total probability, total probability theorem के जितने कॉन्सेप्ट हैं वो सब यहाँ पर वैलिड हो रहे हैं, ठीक है, सब यहाँ पर भी है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भाई ये बताइए कि probability of E I, E I by A ये कितना मिलना चाहिए, तो आप सिंपली बोल सकते थे कि probability of A by B क्या होता था, तो probability of A by B होता था probability of A intersection B divided by probability of B. तो यहां से हम कह सकते हैं कि this will probability of E I intersection A divided by probability of A. ये वाला क्लियर है क्या सभी को भाई? ये क्लियर है क्या सभी को? बताइए सभी लोग।
गुड वन। अब देखिए यहाँ पर <coughs> यहाँ पर हम ये लिख सकते हैं क्या कि this is probability of E I into probability of A by E I divided by probability of A. ये वाला क्लियर है क्या सभी को? ये क्लियर है सभी को? राइट यस और नो फर्दर। ये कैसे आया लिखना भी पड़ेगा क्या कि ये कैसे आया? ठीक है भाई, ए बाई बी में हमने देखा था PROBABILITY ऑफ, आप ये ए बाई बी कर लीजिए तो probability of A by B के बाद probability of A intersection B में हमने देखा था कि अगर दो PROBABILITY के साइमल्टेनियस अकरेंस की बात होती है तो हम निकालते हैं probability of the first event into probability of second event whenever the first one is already been occurred. तो यहाँ पर हमें simultaneously, simultaneous occurrence of probability of E I and A निकालना है, simultaneous occurrence of E I and A निकालना है। तो आपने PROBABILITY ऑफ ई आई निकाल लिया and probability of the second event A निकाल रहे हैं whenever E I is already been occurred divided by probability of A. अब अगर ये इतना क्लियर है तो आपने देखा था कि भाई PROBABILITY बाय लिखेंगे since, since all the conditions या सिंस, हाँ लिख सकते हैं since all the conditions, all the conditions of total probability theorem, total probability theorems, total probability theorems are satisfied. क्या हो रहे हैं? सेटिस्फाइड हो रहे हैं, सेटिस्फाइड। देयरफॉर, देयरफॉर आप ये लिख सकते हो भाई कि PROBABILITY ऑफ ए जो हमें मिलेगा, देख लीजिए टोटल PROBABILITY थ्योरम अभी कुछ देर पहले ही हमने डिस्कस किया हुआ है यहाँ पर। ये PROBABILITY देखिए यहाँ पर एन इंडिपेंडेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव और एग्जॉस्टिव होते थे तो PROBABILITY ऑफ अगर कोई ए इवेंट उससे एसोसिएटेड होता था तो हम कहते थे कि PROBABILITY ऑफ ए जो होगा ये probability of E one into A by E one plus probability of E two into A by E two, यही होता था भाई। तो इसको हम यही लिखेंगे अब कि PROBABILITY ऑफ ए जो होगा वो हम लिखेंगे probability of E one into probability of A by E one plus probability of E two into probability of A by E two, A by E two plus up to क्या लिखेंगे, probability of E N into probability of A by E N, यही लिखेंगे। और अगर समेशन कन्वेंशन में लिखना चाहते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं sigma I is varies from I नहीं, I already use किया हुआ है तो जे कर लीजिए, J is all, uh, varies from 1 to N, ये होगा probability of E J, E J into probability of A by E J, probability of A by E J, ये हो जाएगा। इसका मतलब कि अभी आपको probability of E I by A निकालना था, तो आपने देखा था कि this will be probability of E I into probability of A by E I मिला था, ए बाई ई आई। और आपको क्या करना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए निकालना है, और प्रोबेबिलिटी ऑफ ए जो है वो इतने के बराबर आया है, this is sigma of J equals to 1 to N, 1 to N, this is probability of E J into probability of A by E J. Board में आता नहीं है बट प्रिपेयर रखेंगे इसको भी कि थ्योरम कैसे प्रोसीड करेंगे। क्लियर है क्या सभी को? सभी को राइट यस और नो, तब इस पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे भाई। 4-5 लोग का ही अभी रिप्लाई आया, कितने लोग हो? अच्छा ये पहले एक बता दीजिए कि क्लास में दो अंकित है, कौन अंकित क्लास कर रहा है ये कंफर्म कर देंगे क्या? एक अंकित अवंती क्लासेस से क्लास कर रहा है, अपना फादर्स नेम बता दीजिए, आपका अटेंडेंस लग जाएगा, अदरवाइज कंफर्म नहीं हो पाएगा। अंकित, एम आई ऑडिबल? बोलिए।
चलिए राकेश जी, उधर से कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है, देख लीजिए फिर। चलिए, तो इतना कंफर्म है भाई, आगे बढ़ते हैं फिर। अब देखिए इसमें टर्मिनोलॉजी समझ लेते हैं। ये जो एन इवेंट्स थे इसमें E one, E two, E N up to E N, इन्हीं को हाइपोथेसिस बोलते हैं। क्या बोलेंगे? हाइपोथेसिस है। ये इवेंट्स क्या बोलते हैं? हाइपोथेसिस है। और इनको अगर PROBABILITY के टर्म में बोले तो हम इसको बोलते हैं प्रियरी PROBABILITY। क्या बोलते हैं? प्रियरी PROBABILITY। टर्म्स यूज देख लीजिए, कभी-कभी नाम आ जाएगा तो कंफ्यूज मत होइएगा। जो भी बेस थ्योरम में, बेस थ्योरम में जो भी आपको इवेंट्स दिए रहते हैं वो इवेंट्स हाइपोथेसिस कहलाते हैं। और अगर हाइपोथेसिस का PROBABILITY आप निकालते हैं तो उसको प्रियरी PROBABILITY बोलते हैं, ठीक है। और उसी हाइपोथेसिस वाले, उसी प्रियरी PROBABILITY या हाइपोथेसिस वाले PROBABILITY में जिस PROBABILITY को फाइंड आउट करना होता था, ठीक है, whenever A has already been occurred, या हम, हमने उसी को नाम दिया है ई आई अपॉन ए, उसको बोलते हैं पोस्ट प्रियरी PROBABILITY, ठीक है, पोस्टियरी, सॉरी पोस्टियरी PROBABILITY बोलते हैं, ठीक है। तो ये टर्म नहीं भी जानेंगे तो कुछ ज्यादा दिक्कत नहीं है, क्योंकि रेयरली मिलता है कभी देखने को, लेकिन टर्म से यूज टू हो जाइए। अब देखिए यहां पर ये जानना सबसे इंपॉर्टेंट है, ये नोट वाला पॉइंट, कि यहां पर जो PROBABILITY होगा ये इवेंट होगा, इवेंट what we have, ठीक है, ये ऐसा इवेंट होगा जो हमारे पास गिवन रहेगा, ठीक है। और B1 जो इवेंट होगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने E1 E2 लिया हुआ है, अगर B1 B2 या हम यहाँ पे अगर बात करें E1 की अगर बात करेंगे तो E1 या EI की अगर हम यहाँ पे EI की अगर बात करें तो EI जो होगा, EI वो इवेंट होगा what we want, जो इवेंट हमें फाइंड आउट करना होता है। जिस इवेंट को हमें फाइंड आउट करना होगा उसको EI से रिप्रेजेंट करेंगे, और जो गिवन इवेंट होगा that means event we have, वो होगा इवेंट ए। और यहाँ पर जितने भी और अदर इवेंट्स थे वो अल्टरनेटिव से इवेंट होंगे भाई, ठीक है, वो अल्टरनेटिव इवेंट्स हैं। तो ये टर्म समझ में आया क्या सभी को? टर्म से यूज टू होना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे अगर हम E1, E2, EN इन सब की बात करें तो इतने ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं आपके पास। आपके पास कितने अगर बोला जाए तो E1, E2 up to EN, EN alternatives available है, और आपको डिसाइड करना है कि किस ऑल्टरनेटिव की PROBABILITY को आपको फाइंड आउट करना है। Let's say कि आपको ई आई, आईथ इवेंट की PROBABILITY फाइंड आउट करनी है तो ई आई, लेकिन ये आईथ इवेंट जो है वो भी इंडिपेंडेंट नहीं है, वो एसोसिएटेड है किसी इवेंट ए से, तो हमें इस ई आई की PROBABILITY निकालनी होगी, यानी कि इस आईथ अल्टरनेटिव का PROBABILITY निकालना होगा वेन एवर ए होगा जो है वो ऑलरेडी अकर्ड होगा। ठीक है भाई, ये एकदम सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है बेस थ्योरम का, बेस थ्योरम का, कि आपको एन ऑल्टरनेटिव्स दिए हुए हैं, आपको आईथ ऑल्टरनेटिव का PROBABILITY फाइंड आउट करना है जब वो किसी इवेंट ए से एसोसिएटेड हो। ठीक है, चलिए अब अगर आपको ये सब टर्म्स पता हो गया तो चलिए एक मिनट का टाइम है, ये फाइंड आउट कीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कि bag one contains three white and two black balls. क्या है, एक बैग है जिसमें थ्री व्हाइट है और टू ब्लैक बॉल्स है। दूसरा बैग है जिसमें दो व्हाइट है एंड थ्री ब्लैक बॉल्स है। One block, one ball is drawn at random. एक बॉल जो है वो रैंडमली ड्रॉ किया जाता है from the bag A and transferred it to bag B. इस टाइप का क्वेश्चन मैंने टोटल PROBABILITY में बताया हुआ है, तो अभी I think कि सबसे बनना चाहिए। बी से बी में ट्रांसफर किया गया। अब कह रहा है कि one ball is selected at random from B. B से अब एक बॉल जो है वो सेलेक्ट किया गया है and is found to be white, और ये देखा गया कि वो व्हाइट है। तो आपको बताना है कि the probability that the transferred ball is white is. सभी लोग ट्राई कीजिए तो भाई। ट्राई कर रहे हैं सभी लोग, राइट यस और नो, एक बार कंफर्म कर दीजिए।
चलिए बहुत लोग ट्राई कर रहे हैं, चलिए अच्छी बात है, तब ट्राई कीजिए, पहले बन जाना चाहिए क्योंकि टोटल PROBABILITY में इस टाइप के क्वेश्चन मैंने बताए हुए हैं। और देख लीजिए जेईई मेन में या बोर्ड में इससे अगर बेस थ्योरम से आता है क्वेश्चन तो इससे कुछ डिफरेंट नहीं आएगा, इसी टाइप के क्वेश्चन आएँगे। गलत आंसर है संचित, एक बार फिर से आई थिंक कैलकुलेशन मिस्टेक है। सबका वही आ रहा है क्या? यानी कि मैंने कैलकुलेशन, किसी का सी आ रहा है, सभी का आंसर गलत है। इवेंट्स आपने क्या क्या ये एज्यूम किया है? आपको अगर ध्यान होगा तो इस तरह से बॉल ट्रांसफर किया जाता था, तो मैं, तो हम लोग क्या करते थे कि टोटल केसेस निकालते थे। यहाँ पे वन बॉल क्या किया जा रहा है, वन बॉल ट्रांसफर किया जा रहा है, तो हम पहला PROBABILITY पहला इवेंट मान लेंगे ई वन की, मान लेंगे कि व्हाइट बॉल इज ट्रांसफर्ड। क्या किया गया, white ball is transferred, transferred, ठीक है। तो व्हाइट बॉल ट्रांसफर्ड करने के लिए आपको व्हाइट बॉल ड्रॉ करना पड़ेगा। तो PROBABILITY ऑफ ई वन जो होगा, ये देखिए बैग वन में से आप व्हाइट बॉल ट्रांसफर कर, व्हाइट बॉल ट्रांसफर कर रहे हो तो आपको क्या मिल जाएगा, three C one divided by five C one हो जाएगा, यानी कि इसकी वैल्यू जो है थ्री बाई फाइव हो जाएगी।
और E2 जो होगा वो मान लेंगे कि ब्लैक बॉल ट्रांसफर किया गया है, black ball is transferred. Roshan आपका तो कोई आंसर ही मैच नहीं कर रहा है। तो इसमें PROBABILITY ऑफ ब्लैक बॉल जो होगा यानी PROBABILITY ऑफ E2, तो देखिए ब्लैक बॉल को ट्रांसफर करने ब्लैक बॉल ड्रॉ करना पड़ेगा पहले से, तो हम क्या लिख सकते हैं two C one divided by five C two, तो ये आपको टू बाई फाइव मिल जाएगा, two by five, two by five. अब, अब बनाइए तो अब आ जाएगा क्या? अब ट्राई कीजिए। सभी ने ऐसा इवेंट माना था क्या? अच्छा हाँ, five C one C two लिख दिया मैंने, sorry sorry, thank you Sanchit. एक बार अच्छे से फाइव सी वन ही होगा क्योंकि एक ही बॉल ना ले रहे हैं भाई। क्या हो जाएगा five C one and this is something two by five. यही माने हो ना आप लोग, यही माने हो, गुड। अब अगर व्हाइट मान लीजिए कि डब्ल्यू एक इवेंट है, डब्ल्यू जो एक इवेंट है, drawing, drawing white ball, white ball, तो आपको PROBABILITY ऑफ व्हाइट बॉल निकालना होगा व्हेनेवर ई वन, यानी पहला केस किया होगा तो। तो देखिए यानी कि व्हाइट बॉल निकाल रहे हो कहां से, दूसरे वाले बैग से, तो इसमें एक व्हाइट बॉल अगर देखिए ई वन क्या है कि व्हाइट बॉल ट्रांसफर किया गया है, तो अगर ये व्हाइट बॉल ट्रांसफर किया जाएगा तो तीन व्हाइट बॉल हो जाएगा, तो थ्री सी वन हो जाएगा, three C one divided by क्या हो जाएगा total three, sorry five C one हो जाएगा, तो ये भी वैल्यू थ्री बाई फाइव ही आ जाएगा। उसी तरह अगर आपको PROBABILITY ऑफ व्हाइट बॉल W निकालना है whenever second case has been occurred, तो ये आपको व्हाइट बॉल तो टू ही है, two C one divided by five C one निकालना है, तो this is again two by five आ जाएगा। तो आपको क्या निकालना है, the PROBABILITY that the, that the transfer ball is white. Transfer ball, ball का ट्रांसफर कहां से हो रहा है, पहले वाले से हो रहा है, तो आपको निकालना है कि ट्रांसफर, ट्रांसफर बॉल जो है वो व्हाइट है, ठीक है, ट्रांसफर बॉल जो व्हाइट है, व्हेनेवर आपने जो बॉल फाइंड आउट किया है वो भी क्या है, ड्रॉ बॉल जो है वो भी व्हाइट है, यानी कि P E one divided by P W निकालना है आपको। तो आपको नि-, आप ये निकाल सकते हो कि ये जो आपको मिलेगा ये मिलेगा PROBABILITY of E one into PROBABILITY of probability of white upon E one divided by probability of E one into probability of W by E one, probability of E two into probability of W by E two, ठीक है, ई टू। तो ई, ई वन कितना है, थ्री बाई फाइव। अब डब्ल्यू ये भी थ्री बाई फाइव है, तो three by five into three by five, तो probability of E one by W जो होगा, ये जो होगा three by five into three by five upon three by five into three by five plus two by five, दूसरा वाला भी टू बाई फाइव ही आया था, टू बाई फाइव, तो ये हो जाएगा नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, और ये जो होगा नाइन बाई ट्वेंटी फाइव और प्लस ये four, thirteen by twenty five, nine by thirteen आएगा ना भाई, यानी कि सभी का आंसर गलत था। Five by thirteen, five by thirteen answer आया था। अभिनव का अभी आंसर आ रहा है, सही है। समझ में आया क्या सभी को? राइट, येस और नो? पहला क्वेश्चन था, कोई दिक्कत नहीं है, आगे के क्वेश्चंस में सही होने चाहिए, ये श्योर रहिए। भाई रिप्लाई तीन ही चार लोग का आता है, जबकि बाईस तेईस लोग ज्वाइन किए हुए हैं। अदिति, आदित्य, अमाम, सब लोग रिप्लाई कीजिए। गुड। चलिए दूसरा क्वेश्चन, चलिए दूसरा क्वेश्चन भी बनना चाहिए सबसे। कह रहा है in a factory which manufactures bolts, क्या कर रहा है, बोल्ट्स मैन्युफैक्चर करता है, जिसमें तीन मशीन्स है ए बी सी से, ठीक है, machines A B and C manufactures respectively 25%, 35% and 40% of the bolts of their outputs. उनके आउटपुट में 4%, सॉरी 5%, 4% and 2% are respectively defective balls, ठीक है। जितना वो प्रोड्यूस करते हैं भाई ए बी सी, उसमें 5%, चा-, 4% और 2% रेस्पेक्टिवली क्या होता है, डिफेक्टिव बॉल्स होता है। आपको बताना है कि एक बॉ-, एक बोल्ट जो है ड्रॉ किया गया, a bolt is drawn at random from the product and is found to be defective. ये क्या पाया गया, डिफेक्टिव पाया गया। What is the probability that it is manufactured by the machine B? ये बी मशीन से द्वारा या बी मशीन से मैन्युफैक्चर किया गया है, इसकी PROBABILITY क्या होगी? सभी लोग फाइंड आउट कीजिए। तो चलिए दो मिनट का टाइम देते हैं, सभी लोग से होना चाहिए। एक में यहाँ पे लिखने का भी तरीका सीख लेंगे भाई कि कैसे, म्यूट नहीं है ना, हाँ इसमें हम लोग लिखने का तरीका भी सीख लेंगे क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन CBSE में भी आ सकते हैं, CBSE के लिए इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर लैंग्वेज इंपॉर्टेंट होगा तो वो भी देख लेंगे कि कैसे क्वेश्चंस को लिखेंगे अगर आपके एग्जाम में आता है। फ्रैक्शन में बताइए तो संचित कितना आ रहा है फ्रैक्शन में? गलत आंसर आ रहा है संचित।
नहीं नहीं, I think सही है, सही है। ऋतिक आपका आंसर गलत है, संचित का आंसर सही है, बिल्कुल संचित का आंसर सही है। ऋतिक आप अपना देख लीजिए कैलकुलेशन, या फ्रैक्शन में बताइए तो फ्रैक्शन में कितना आ रहा है ऋतिक? प्रीति आपका I think calculation mistake है, प्लीज चेक वंस अगेन। मोहित आपका आंसर गलत है, गलत आंसर है अभिनव। हाँ संचित, हाँ सही है, उस समय आपने कैंसिल करके नहीं बताया था, ठीक है। देखिएगा एग्जाम में आएगा तो छह मार्क्स देकर जाएगा ये, और छह मार्क्स लिखने के लिए, लेने के लिए क्या-क्या लिखना पड़ेगा वो भी यहाँ पर सीख लेंगे। वेल डन प्रीति, अब सही है। और लोग भी रिप्लाई कीजिए भाई, गिने चुने पाँच से छह लोग रिप्लाई करते हैं। वेल डन अभिनव, सही है। कुंदन आज आपका भी रिप्लाई नहीं आ रहा है। मिली, पवनेश इसको एक बार फ्रैक्शन में बताना तो, फ्रैक्शन में कितना आ रहा है पवनेश? I think दो लोग का आंसर आ रहा है उतना। Let me check, 28 by 69, 28 by 69 को क्या लिखेंगे? 28 डिवाइड बाई 69, सही है। जिनका जीरो पॉइंट इतना आ रहा था वो लोग भी सही है भाई, जीरो पॉइंट फोर जीरो सिक्स आ रहा था वो लोग भी सही है, यानी कि इतना आ रहा है फ्रैक्शन को चेंज करने पर। गुड वन ऋतिक, गलत आंसर है बाबू, चेक करो एक बार। कुंदन अभी गलत है आंसर है, चेक करो। पवनेश फ्रैक्शन में थोड़ा गलत आ रहा है, नीचे वाला पार्ट गलत आ रहा है, एक बार चेक कर लीजिएगा। चलिए मैं आपको थोड़ा सा देखता, बहुत लोग का आंसर आ गया, एक्सेलेंट एक्सेलेंट, रेस्पॉन्स अच्छा रहा, लेकिन गिने चुने आठ से नौ लोगों का रेस्पॉन्स आया हुआ है। सेटिस्फाइड नहीं हूं भाई, बाईस तेईस लोग हैं तो कम से कम पंद्रह रिस्पॉन्स आने चाहिए थे। देखिए एग्जाम में कैसे लिखेंगे, हाँ कुंदन आप सही है, लिखेंगे एग्जाम में कंसीडर, कंसीडर the following, हाँ अदनान सही है, कंसीडर the following events.
B one, B one events नाम ले लेंगे या ई वन ई टू कुछ भी ले लीजिए। बोल्ट्स लिखेंगे इसको, bolts manufactured, bolts manufactured manufactured from machine A, from machine A, ठीक है। उसी तरह तीनों इवेंट्स को पहले लिख देते हैं। B2 क्या होगा, B2 जो है machine, uh, bolts manufactured from machine B, और B3 जो होगा, B3 ये होगा bolts manufactured from machine C। तो क्लियरली आपको यहाँ पर देयरफॉर मिल जाएगा कि PROBABILITY ऑफ B1, यानी कि पहले मशीन से बोल्ट्स मैन्युफैक्चर्ड हुआ तो 25% हुआ है, 25%, तो this will be 1/4। PROBABILITY of B2 जो होगा this equals to ये क्या हो जाएगा 35/100, तो ये हो जाएगा 7/20, and PROBABILITY of B3, PROBABILITY of B3 ये हो जाएगा 40/100, this is 2/5, I think 2/5 मिलेगा। अब थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज ध्यान दीजिए, ये B1, B2, B3 ये जो इवेंट्स आपने माना है, जो बोल्ट्स मैन्युफैक्चर्ड हुआ है, अगर आप B1 union B2 union B3 ये अगर लेते हो तो टोटल कितना बोल्ट्स मैन्युफैक्चर्ड हुआ है कंपनी में वो मिल जाएगा क्या? अगर वो मिल जाएगा तो ये सैंपल स्पेस के बराबर हो जाएगा। ये बात क्लियर हो रहा है क्या? ये स्टेटमेंट जो मैंने लिखा कि भाई जितने भी बोल्ट्स मैन्युफैक्चर्ड हो रहे हैं, जितने भी बोल्ट्स, अगर उन सब का यूनियन ले लें तो टोटल कितने बोल्ट्स मैन्युफैक्चर्ड हुए हैं ये हमें मिल जाएगा। और एक मशीन से जो बोल्ट मैन्युफैक्चर्ड हुआ है वो दूसरे मशीन से जो बोल्ट्स मैन्युफैक्चर्ड हुआ होगा वो दोनों डिस्टिंक्ट होंगे भाई। ये भी क्लियर है क्या ये स्टेटमेंट कि दोनों बोल्ट्स क्या होने चाहिए, डिस्टिंक्ट होने चाहिए। अब अगर ये दोनों डिस्टिंक्ट हैं तो ये इसको हम बोल सकते हैं कि ये डिसजॉइंट भी होंगे। तो इसका मतलब कि ये B one, B one, B two, B three ये म्यूचुअली, ये पेयर वाइज डिसजॉइंट होंगे और ये पार्ट और ये सैंपल स्पेस के बराबर आ जाएंगे अगर इनका यूनियन लेंगे। तो हम लोग क्लियरली बोल सकते हैं कि this B one, B two and B three, B three constitutes a partition of sets. कर सकते हैं ना भाई? तो यही बताना था कि एग्जाम में ये स्टेटमेंट जरूर लिखेंगे। तो लिखेंगे क्लियरली, clearly B one, B two comma B three, B three are, are mutually, mutually exclusive, mutually exclusive and exhaustive events, exhaustive events. अब अगर ये इस तरह के कंडीशंस को शो कर रहा है तो इसका मतलब आपको अब समझ में आ गया होगा कि ये बेस थ्योरम के प्रॉपर्टी को या टोटल PROBABILITY थ्योरम के को सेटिस्फाइड करना चाहिए था। ठीक है, अब क्या निकालेंगे, अब मानेंगे लेट, लेट ई एक इवेंट होगा, ई एक इवेंट होगा, इस इवेंट का नाम क्या होगा, कोई बता सकता है क्या? क्या लिखेंगे? E be the events, event that, that the ball, uh, the bolt, यहां पर the bolt drawn, drawn is defective, is defective. क्या है भाई? डिफेक्टिव है। तो आपको निकालना क्या क्या होगा कि प्रोबेबिलिटी ऑफ, अब यहां से हम निकाल सकते हैं probability of, probability of E divided by B one. इसका मतलब ये क्या होगा, ई बाई बी वन क्या होगा, ये हो जाएगा प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी देन यहाँ पे लिख लीजिए, then E by B one जो होगा probability of defective bolt, defective bolt, bolt when it is, when it is, it is manufactured from machine one, manufactured, manufactured from machine one, पहले मशीन से, या मशीन ए था ना, पहले मशीन का नाम मशीन ए, तो ये आपको मिल जाएगा। देखिए पहले मशीन में पांच परसेंट शायद मिल रहा था, कितना है, फाइव परसेंट ही है ना, हाँ फाइव परसेंट ही है भाई। तो कह रहा था फाइव परसेंट मिल रहा है, तो this is zero, ये जीरो पॉइंट जीरो फाइव होगा। सीधे हमने यानी फाइव बाई हंड्रेड कर सकते थे, तो इसको वन बाई ट्वेंटी फ्रैक्शन के फॉर्म में ही लिख देते हैं, वन बाई ट्वेंटी। सिमिलरली आप बोल सकते हो, similarly probability of defective ball when it is manufactured from B2, तो ये हो जाएगा four by hundred, that means one by twenty five. और probability of defective ball when it is manufactured from machine C, तो ये हो गया टू परसेंट मिलता था तो टू बाई हंड्रेड, इसका मतलब ये हो जाएगा वन बाई फिफ्टी। तो आपको निकालना था कि प्रोबेबिलिटी ऑफ बी टू, यानी कि दूसरे मशीन से डिफेक्टिव बॉल मिले, इसकी PROBABILITY क्या थी। तो बाई लिख सकते हो, by Bayes theorem, by Bayes theorem probability of B two by E one, E, ये होगा probability of B two into probability of E by B two divided by ये प्रोबेबिलिटी ऑफ बी वन। अब ये कैलकुलेशन कर लीजिएगा, ये क्या होगा E by B one plus probability of B two into probability of E by B two plus probability of B three into probability of E by B three. Clear है भाई? तो इस तरह से ये लिखने का तरीका होगा, इस तरह से लिखोगे आप, कैलकुलेशन कर लोगे तो एक मार्क्स भी नहीं कटेगा, क्योंकि भाई ये, और ध्यान से देखिए ये वाला जो स्टेटमेंट है बहुत लोग मिस करते हैं और ये मिस नहीं करना चाहिए, because अगर आप बेस थ्योरम यूज करने जा रहे हो तो ये लाइन का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस लाइन के बिना बेस थ्योरम वैलिड नहीं होगा। तो बेस थ्योरम अगर आप यूज कर रहे हो तो बेस थ्योरम क्यों यूज कर रहे हो ये क्राइटेरिया आपको देना पड़ेगा। सो ये हो गया, कैलकुलेशन कर लीजिएगा, बहुत लोग का आंसर सही था तो मैं कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ। ट्वेंटी एट बाई सिक्सटी नाइन जिनका आ रहा होगा आंसर, अगर फ्रैक्शन फॉर्म में वो सभी सही थे। चलिए इस क्वेश्चन को कीजिए तो सभी लोग।
अरे ट्राई कर रहे हो क्या आप लोग? एक बार कंफर्म कर दीजिए, अदरवाइज मैं ट्राई करता हूं। कितना टाइम हो रहा है? गुड, चलिए ट्राई कर लीजिए तो एक बार। अदनान थोड़ा गलत है, ट्राई करो एक बार और।
सी आंसर आ रहा है क्या? देखिए आपको पहले मानना पड़ेगा ना, थ्री बाई फाइव, क्या बात है भाई, बहुत लोग का थ्री बाई फाइव आया लेकिन थ्री बाई फाइव आंसर नहीं है। कोई अनम्यूट करके बता सकता है क्या कि कैसे आपने ट्राई किया है? इसलिए मैं ऑप्शन नहीं देता हूं भाई, ऑप्शन देने पर सी डी ए बी सब लिखने लगते हैं, ऑप्शन वाला माजरा गलत हो जाता है। इस तरह से हंसाने की जरूरत नहीं है। ओके देखिए, कह रहे कि सभी बॉल्स जो है बैग में वो क्या है, व्हाइट है, ये करना, ये कह रहा है। देखिए आपको करना पड़ेगा कि लेट इस तरह से आपको मानना पड़ेगा, या तो एक व्हाइट बॉल होगा उसमें, या दो व्हाइट बॉल होगा, या तीन व्हाइट बॉल होगा, या चार व्हाइट बॉल होगा। तो हम एक तरह से डब्ल्यू आई करके इवेंट मान लेते हैं, डब्ल्यू आई, जहां आई कहां से कहां वेरी करेगा भाई, आई जो है आई वेरी करेगा I varies from one two three four. Let W I denotes, denotes one two three four, या वन बॉल्स टू बॉल इस तरह से लिखना चाहिए था, sorry, one ball two balls three balls and four balls, four balls are white. ठीक है भाई, इस तरीके से। तो P W one, P W two, P W three ये सब कितना हो जाएगा? अगर हम PROBABILITY ऑफ डब्ल्यू वन अगर हम बात करते हैं डब्ल्यू वन, तो ये कितना हो जाएगा? एक बॉल व्हाइट होगा और एक ही बॉल निकाल रहे हैं तो this is one by four हो जाएगा। PROBABILITY ऑफ डब्ल्यू टू की बात करें तो दो बॉल अगर व्हाइट होता तो उसके निकालने की PROBABILITY टू बाई फोर हो जाती, तो ये भी वन बाई फोर हो गया। P E three, sorry W three ना, P W three, P W three कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा पी डब्ल्यू थ्री जो होगा वो थ्री बाई फोर हो जाएगा, और अगर चारों बॉल व्हाइट होगा तो पी डब्ल्यू फोर वन हो जाएगा। चारों बॉल व्हाइट रहता तो व्हाइट निकालने की PROBABILITY कितने हो जाती? वन हो जाती भाई, तो वन हो गया। इसी तरह से बनाए हो क्या आप लोग? हाँ, अच्छा, संचित इसी तरह से बनाए। अब आपको एक इवेंट डब्ल्यू मानना होगा। लेट डब्ल्यू जो इवेंट होगा, लेट डब्ल्यू जो इवेंट है वो क्या होगा? वेल डन कुंदन का अब सही है। Drawing ball is white, drawing ball is white. Drawing ball क्या है?
व्हाइट है, ठीक है। तो आपको निकालना होगा P, अगर व्हाइट बॉल निकाल रहे हैं यानी P W, W divided by whenever उसमें अगर एक व्हाइट बॉल होता, P W by P W by W one, तो ये कितना होगा भाई, ये तो वन बाई फोर हो जाएगा, P W by W two. सभी लोग लिखिए तो ये कितना हो जाएगा, ये जैसा वो हो रहा था वैसा ही ये भी हो जाएगा भाई, ये भी टू बाई फोर हो जाएगा। डब्लू बाई डब्लू थ्री की अगर हम बात करें तो ये भी थ्री बाई फोर हो जाएगा, और पी डब्लू बाई डब्लू यानी व्हाइट बॉल निकाल रहे हैं लेकिन चारों बॉल व्हाइट ही है, तो ये तो वन हो जाएगा PROBABILITY, ठीक है। तो आपको निकालना है PROBABILITY ऑफ कि सभी बॉल व्हाइट हो, डब्लू फोर वेन एवर सभी बॉल व्हाइट हो न, हो किसमें था, चारों बॉल व्हाइट होने की था यहाँ पर डब्लू फोर वाला, whenever the drawing ball is white, ये वाला तो निकाल लीजिए। डब्लू फोर कहा था, डब्लू फोर ये हो जाएगा वन इंटू ये डब्लू बाई डब्लू वन, ये भी वन हो गया, और होल डिवाइडेड बाई ये आप कर लीजिए, इसको, इसको कैलकुलेट कर लीजिए। समझ पा रहे हो क्या सभी लोग? ठीक है, इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, यही कैलकुलेशन से आंसर आएगा। तो टू बाई फाइव जो होगा ये इसका आंसर हो जाएगा। सभी लोग करके देखिए तो आ रहा है क्या two by five, W four ये कितना आ रहा है, ये वन बाई फोर।
अच्छा मैंने कहीं गलती किया है क्या? आप लोग बता सकते हैं क्या कहीं गलती हुआ है मुझसे कैलकुलेशन में? संचित बता पाओगे? संचित
सर हम भी सर ऐसे ही सर मेरा आंसर आ ही नहीं रहा है सर। सर मेरा आंसर आ रहा है eight
कुछ गलती है, कुछ गलती है, मैंने भी नहीं की, मैंने भी नहीं सोचा और आप लोग भी, आप लोग ने भी नहीं बताया।
eight by fifteen.
क्या गलती है बताएंगे क्या?
Sir and sir two C one sir वो तो हम लिखे ही थे सर जब वो सर जो PROBABILITY होगा उसका निकालने का सर कॉम्बिनेशन लगा देंगे वो वाला।
नहीं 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 नहीं, देखिए गलती क्या है, देखिए यहां पर जब हम ये निकाल रहे हैं कि PROBABILITY of W two, W two का मतलब कि दो व्हाइट बॉल हो चार व्हाइट बॉल में से, तो आप क्या करते हो टू सी वन निकालते हो, two C one divided by four C one, ये हो जाएगा क्या? ये कंफर्म है। लेकिन आपको पता है कि अगर दोनों बॉल व्हाइट है तो लाइक ऑब्जेक्ट्स होते हैं तो उतने फैक्टोरियल से डिवाइड करते हैं, तो वन बाई टू फैक्टोरियल से फिर डिवाइड भी करना पड़ जाता, तो ये इसका मतलब वन बाई टू आ भी जाता, तो वन बाई ये two by four into one by two फिर आ जाएगा, तो ओवरऑल वन बाई फोर हो जाना चाहिए था। अच्छा वन बाई फोर लिखा था मैंने पहले तो कैलकुलेशन मिस्टेक करके, लेकिन ये वन बाई फोर होगा भी। और यहां पर भी थ्री बाई फोर लिखा था और वन बाई थ्री से डिवाइड भी कर देता, तो ये भी वन बाई थ्री ही मिल जाएगा भाई। और हमारा ये वाला टर्म भी वन बाई फोर ही मिल जाएगा। तो ये P W one, P W two, P W three, P W four, ये सभी वन बाई फोर आ जाएंगे भाई। ये समझ में आ रहा है क्या किसी को? मैंने यहाँ पे गलती किया, लाइक ऑब्जेक्ट से डिवाइड नहीं किया हमने। लाइक ऑब्जेक्ट से अगर मान लीजिए दो व्हाइट बॉल है तो दो व्हाइट बॉल है तो उतने से फिर डिवाइड करना हुआ, क्योंकि चार में से दो लाइक ऑब्जेक्ट है तो उतने से डिवाइड कर दिया। चार में तीन लाइक ऑब्जेक्ट है तो फिर थ्री से डिवाइड कर दिया। चार में चारों क्या है तो four C one divided by four C one करते हैं, लेकिन फिर चार ऑब्जेक्ट लाइक है तो डिवाइडेड बाई फोर भी कर दिया, तो one by four, one by four, one by four सब में होगा। तो ये कैलकुलेशन में यहाँ पे वन बाई फोर लेके आएंगे, ये वन बाई फोर सब में आ जाएगा। तो देखिए वन बाई फोर को कॉमन निकाल लेंगे, इसको ऐड कर लिया, ये कितना हो जाएगा, ये वन बाई फोर होगा, ये टू बाई फोर होगा, ये थ्री बाई फोर होगा और ये फोर बाई फोर यानी वन होगा। फोर बाई फोर लिख दे रहे हैं, ऐड करने में आसान होगा।
तो देखिए वन बाई फोर से ये वन बाई फोर कैंसिल हो गया, ये आपको मिल जाएगा वन डिवाइडेड बाई ये तीन तीन छह छह चार दस, दस ऊपर चला गया और दस नीचे रहेगा, फोर ऊपर चला गया, तो टू बाई फाइव, तो टू बाई फाइव आंसर होना चाहिए सभी का। ये वाला थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा भाई, two by four like object से डिवाइड नहीं किया था हमने, तो लाइक ऑब्जेक्ट से डिवीजन भी करना होगा आपको, ठीक है। यानी कि पी एन सी आप लोग का गोल हो गया, तभी तो कोई बता नहीं पाया, मैंने पूरा कैलकुलेशन कर दिया और कोई बता नहीं पाया। क्लियर है क्या सभी को? राइट येस और नो, अदरवाइज मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा इसको। ठीक है, चलिए क्लियर है तो। अब मैंने ये कुछ एग्जांपल्स लिए हुए हैं, ये आप होमवर्क के फॉर्म में आप घर पे बनाइएगा। तब तक मैं दूसरा एक क्वेश्चन देख ले रहा हूँ, दूसरा कॉन्सेप्ट देख ले रहा हूँ। एक ये भी क्वेश्चन है, इसको भी चाहे इसको अभी ट्राई कीजिए तो सभी लोग <coughs> इसको ट्राई कीजिए सभी लोग, या इसको भी होमवर्क ही ले लीजिए, ठीक, इसको भी होमवर्क ही। मैं चाहता हूं कम से कम दो कॉन्सेप्ट आज चले। देखिए इसको देख रहे हैं, दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, आपका होमवर्क के फॉर्म में है, आप उसको ट्राई कीजिएगा। पी एंड सी का मतलब परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो देखिए कह रहा है ट्री डायग्राम से क्वेश्चंस को कैसे बनाते हैं, तो ट्री डायग्राम में कोई क्वेश्चन नहीं, मतलब कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, तो सीधे हम लोग बनाते हैं कि कैसे क्वेश्चंस को ट्राई करते हैं। सबसे पहले दिया हुआ है कि अ बॉक्स कंटेन्स थ्री कॉइन्स, तीन कॉइन्स दिए हुए हैं एक बॉक्स में। पहला है ए, एक और तीनों का नाम दिया है भाई, A B C, A B C. A जो है वो नॉर्मल कॉइन है, ए कैसा है, नॉर्मल कॉइन है। बी जो है वो डबल हेडेड कॉइन है, बी जो है डबल हेडेड कॉइन है, और सी जो है वो वेटेड कॉइन है, जिसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड जो है वो वन बाई थ्री है। हमने बोला था ना जब भी वेटेड कॉइन दिया रहेगा तो आपको प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड या टेल आपको दिया होना चाहिए। अब कह रहा है कि a coin is selected and tossed, एक कॉइन किया गया, सेलेक्ट किया गया और उसको टॉस कराया गया, तो आपको फाइंड आउट करना है, find the probability that head appears. Head appear होगा, if head appears find the probability that it is a nor-, uh, normal coin. Find the probability that tail appears. If tail appears, find the probability that it is a weighted coin. Try करोगे क्या एक बार? एक बार ट्राई कीजिए तो सभी लोग ट्री डायग्राम से, लेकिन ट्री डायग्राम से करना है आपको, कर सकते हैं क्या? तो देखिए बता ही दे रहे हैं क्या करना होगा आपको। आपको ऑपरेशन स्टार्ट करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले आपको करना क्या है, आपको करना होगा कि आप उस बैग में से कौन सा कॉइन सेलेक्ट करते हो, कौन सा कॉइन सेलेक्ट करते हो। तो मान लीजिए अगर आपने कॉइन सेलेक्ट किया ए या तो बी या ये सी, तो तीन कॉइन में से एक कॉइन को सेलेक्ट करने की जो PROBABILITY होगी वन बाई थ्री, तो इन सभी के एरो के सामने one by three, one by three और वन बाई थ्री लिख देंगे। क्लियर हो रहा है क्या सभी को? ये क्लियर है कि ये कैसे आया? सभी लोग राइट यस और नो कि भाई हमने क्या किया, ऑपरेशन स्टार्ट करने से पहले कॉइन्स को सेलेक्ट करेंगे। तीन कॉइन है, एक कॉइन को सेलेक्ट करने की PROBABILITY वन बाई थ्री होगी। अब थोड़ा यहाँ पे ये देखना होगा कि आपने ये जो पहला कॉइन लिया है ये नॉर्मल कॉइन है, एनसी लिख सकते हैं नॉर्मल कॉइन को। दूसरा जो कॉइन है वो क्या है, डबल हेडेड है, डीएच ऑलरेडी लिखा हुआ है इसको डबल हेडेड। और तीसरा जो कॉइन है वेटेड कॉइन है, डब्ल्यूसी लिख देते हैं, डब्ल्यूसी। फायदा ये होगा कि अब यहाँ से ये बोल पाएँगे आप कि भाई अगर नॉर्मल कॉइन है तो या तो हेड आएगा या टेल आएगा, हेड आएगा या टेल आएगा। हेड आएगा तो नॉर्मल कॉइन से हेड आने की PROBABILITY वन बाई टू होगी और टेल आने की PROBABILITY भी वन बाई टू होगी। डबल हेडेड कॉइन है तो जो भी आएगा वो हेड ही आएगा, तो उसमें हेड आने की PROBABILITY जो होगी वो वन बाई टू होगी। और वेटेड कॉइन में हेड आने की PROBABILITY दिया हुआ है, या तो हेड आ रहा है या टेल आ रहा है।
सर सर डबल हेडेड में तो सर PROBABILITY वन होगा ना हेड आने का।
हाँ बोलो। अच्छा अच्छा वन, अच्छा हेड लिखा हमने वन बाई टू कर दिया, थैंक यू। वन बोल रहे हैं और वन बाई टू लिख दिया।
ठीक है, ये जो होगा वो हेड आएगा, इसमें PROBABILITY 1 होगा। और यहाँ पर या तो हेड आएगा तो हेड आएगा तो वन बाई थ्री PROBABILITY के साथ आएगा, और अगर टेल आएगा तो ये वन बाई, ये टू बाई थ्री हो जाएगा ना भाई, टू बाई थ्री। थोड़ा सा ध्यान दी-, ये डाटा आप अपने से अरेंज करके अच्छे से लिख लीजिएगा, यहाँ स्पेस कम हो गया इसीलिए। अच्छा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। स्टार्ट करेंगे, ऑपरेशन को स्टार्ट किया, स्टार्ट, स्टार्ट कहाँ से कर रहे हैं, कॉइन्स को सेलेक्ट करने से। तो या तो हम ए लेंगे या बी कॉइन लेंगे या सी कॉइन लेंगे, सी कॉइन लेंगे। ए ले रहे हैं इसका मतलब नॉर्मल कॉइन ले रहे हैं, बी ले रहे हैं यानी कि डब-, डबल हेडेड ले रहे हैं, सी ले रहे हैं यानी कि वेटेड कॉइन ले रहे हैं। अब अगर नॉर्मल कॉइन ले रहे हैं तो इसमें हेड आ सकता है या टेल आ सकता है, PROBABILITY की तो बात ही नहीं की। यहाँ पर वन बाई थ्री हो जाएगा, ये भी वन बाई थ्री हो जाएगा, ये भी वन बाई थ्री हो जाएगा। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हेड आएगा, यहाँ पर PROBABILITY वन बाई टू आएगा, नॉर्मल कॉइन में दोनों के आने की PROBABILITY सेम, यहाँ पर वन हो जाएगा। और यहाँ पर हम या तो हेड आएगा और हमारे पास या तो टेल आएगा। अगर हेड आ रहा है तो इसकी PROBABILITY वन बाई थ्री होगी और टेल आएगा तो इसकी PROBABILITY टू बाई थ्री होगी। अब देखिए आपको निकालना है कि find the PROBABILITY that head appears. Head appear यानी कि हेड की PROBABILITY निकालनी है आपको। क्या निकालना है? हेड का PROBABILITY। तो इसका मतलब पीएच निकालना है आपको, PROBABILITY ऑफ हेड। तो PROBABILITY ऑफ हेड देखिए कहां कहां मिल रहा है आपको। क्या करना है, लगातार चलना है। पहले कॉइन को लिया, हेड आया, तो देखिए वन बाई, यहां पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये one by three into one by two क्या होगा, one by three into one by two, one by three into one by two plus double headed. इसके बाद जो कॉइन मान लीजिए बी सेलेक्ट करते हैं तो वन बाई थ्री उससे, उसके लिए, और डबल हेडेड है तो हेड आने की PROBABILITY अगेन वन, और तीसरा लेंगे तो वन बाई थ्री, उसमें हेड आने की PROBABILITY भी वन बाई थ्री थी। यही है ना भाई। देखिए तो one by three into one by two, one by three into one, यहां से one by three into one by three, तो ये आपको मिल गया, ये आपको मिल गया, कितना मिल गया भाई, वन बाई सिक्स या वन बाई थ्री को कॉमन निकाल लेते हैं, ये कैलकुलेशन ज्यादा इजी होगा।
वन बाई थ्री को क्या कर लेते हैं, कॉमन निकाल लेते हैं। तो आपको मिल गया वन बाई थ्री कॉमन, ये मिल गया one by two plus one plus one by three, ये फोर बाई थ्री ये आपको मिल गया। कैलकुलेशन कितना आ रहा है ये, चलिए इलेवन बाई एटीन आ रहा है किसी का, संचित का आ रहा है, तो इलेवन बाई एटीन। तो समझ में आ गया क्या कि कैसे हम लोग वर्क करेंगे इस पर, ट्री डायग्राम पर। ट्री डायग्राम का क्वेश्चन, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया सभी को क्या? क्वेश्चन बाद में मतलब बनाएँगे इसको, जो और जो भी पार्ट है वो बाद में, लेकिन इतना समझ में आया कि कैसे प्रोसीड करते हैं। अब अगर ये आ गया तो चलिए B C D part find out कीजिए, तो इसका टाइम है ना। अच्छा ये वाला कंप्लीट कर लेते हैं, बी सी और डी पार्ट। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि if head appears, अगर हेड अपीयर होता है, find the probability that it is a normal coin, यानी पी ए बाई एच निकालना है भाई आपको। क्या निकालना है? पी ए बाई एच, यानी कि ए बाई एच, ए क्या था? नॉर्मल कॉइन था ना, यानी कि नॉर्मल कॉइन हो और हेड मिले तो पी ए बाई एच निकालना है। दूसरे का आंसर बताइए। तो ये आंसर ए का है भाई, ये आंसर ए का है। अगर बी का आंसर देखेंगे, आपको निकालना है पी, यहाँ पे आपको दे भी दिया है ए बाई एच। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो इसको हम probability of A intersection H बोलते थे, divided by probability of H बोलते हैं इसको। अब देखिए probability of A by H, A का मतलब कि नॉर्मल कॉइन से हेड आए, नॉर्मल कॉइन से हेड आ रहा है, देखिए नॉर्मल कॉइन से हेड आ रहा है, यानी कि ये वन बाई टू का one by three into one by two हो जाएगा, तो one by three into one by two तो यहाँ पे हो ही जाएगा भाई, one by three into one by two. और ये टोटल हेड आने की PROBABILITY तो अभी आप लोगों ने कैलकुलेट किया eleven by eleven by eighteen, eleven by eighteen, तो ये मिल गया one by six divided by eleven और ये एटीन ऊपर चला गया, तो ये I think three by eleven हो जा रहा है, थ्री बाई इलेवन। उसी तरह सी में टेल अपीयर्स कह रहा है, टेल अपीयर्स, तो हम देखिए हेड अपीयर्स जितना है वन में से उतना कर लेंगे, लेकिन हम उससे नहीं जाएँगे। टेल अपीयर्स कह रहा है ना, टेल अपीयर्स होने का देखिए पहला one by three into one by two, दूसरा यानी कि one by three into one by two, क्या मिलेगा? PROBABILITY of tail appears one by three into one by two plus दूसरे में दूसरा कॉइन ले रहे हैं तो डबल हेडेड था तो टेल आएगा जीरो, तीसरा कॉइन ले रहे हैं तो हेड आएगा, सॉरी तीसरा कॉइन सेलेक्ट करेंगे तो वन बाई थ्री और टेल आएगा तो उसमें टू बाई थ्री, तो ये हो गया वन बाई सिक्स प्लस ये क्या हो जाएगा two by nine. LCM is eighteen, eighteen आ रहा है तो ये हो जाएगा तीन प्लस चार, ये this is seven by eighteen. ठीक है, तो भाई अगर आपको ये हेड और टेल दो ही पॉसिबिलिटी है तो हम ऐसे भी निकाल सकते थे, और लेकिन हमने ट्री डायग्राम का यूज करके आपको बताया PROBABILITY ऑफ टेल हम निकालते थे one minus PROBABILITY of head कर लेते हैं, तो this is one minus eleven by eighteen, इस तरह से भी हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन डी पूछ रहा होगा, इसमें डी क्या डी पूछ रहा है? डी पूछ रहा है कि if tail appears find the PROBABILITY that it is a weighted coin, यानी सी इंटरसेक्शन टी निकालना है, C by T, C by T, PROBABILITY of C by T, यानी कि आप क्या निकालोगे, PROBABILITY of C intersection T divided by PROBABILITY of T. C intersection T जो होगा, देखिए या तो अंतिम कॉइन को सेलेक्ट करेंगे, थर्ड सी को सेलेक्ट किया वन बाई थ्री से और वो डबल हेडेड था तो टू, सॉरी वेटेड कॉइन था तो टू बाई थ्री उसमें टेल की PROBABILITY है, डिवाइडेड बाई अभी हम इलेवन बाई एटीन इसका फाइंड आउट कर चुके हैं, तो ये two by nine into eighteen divided by eleven, तो this will be four by eleven ना भाई, सॉरी ये इलेवन बाई एटीन मैं बोल रहा हूं, सेवन, तो फोर बाई सेवन आना चाहिए ना। प्रीति एक बार करेक्ट कर लीजिए, I think correct आप ही को करना पड़ेगा, मेरा I think सही है।
तो ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर सेवन हो गया था, यहाँ पर भी सेवन बाई इलेवन लिखना चाहिए, यहाँ पर भी सेवन बाई एटीन ना एटीन, तो ये हो जाएगा फोर बाई सेवन। ओके, तो सभी को समझ में आया क्या भाई? ट्री डायग्राम से क्वेश्चंस और इजी हो जाते हैं, ये बात ध्यान रहे, दिख रहा है ना? तो I think time over हो गया है, लेकिन मैंने दो क्वेश्चंस लिए हुए हैं, इस पीडीएफ को मैं सेंड कर दूंगा आपके साथ। ये तीन क्वेश्चन है, ये दूसरा क्वेश्चन और ये तीसरा क्वेश्चन, तीसरा एक और है क्या? नहीं, तो दो क्वेश्चंस है आपके लिए, ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं इसका सेट आपको दे दूंगा कि ट्री डायग्राम से। हाँ, तुम ही लोग के लिए ट्री डायग्राम अगर अगर CBSE वाले चाहे तो लीव कर सकते हैं, जेई वाले जरूर अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। CBSE वाले जो बच्चे हैं वो अगर ट्री डायग्राम से भी यूज करके बनाते हैं तो भी उनका मार्क्स नहीं कटेगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ठीक है। तो वो CBSE के एग्जाम में भी इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो बनाना सबका है, बोर्ड में भी यूज कर सकते हैं ट्री डायग्राम, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बोलने से पहले ही बहुत लोग लीव कर गए। चलिए बाय बाय एवरीवन। हाँ बोलो प्रत्युष, बोलो। ए माइनस बी वाला, ये जो वन इक्वल टू टू, अच्छा उसके पहले वाला देख लेता हूं, मैंने ध्यान से नहीं पढ़ा था उसको। और लोग जा सकते हैं भाई, ठीक है, क्लास ओवर हो गया है, और लोग जा सकते हैं। कहाँ है ये सब? देखिए भाई, फेसिंग अप और फेसिंग डाउन इससे कुछ मिलने वाला नहीं है, ठीक है। आपको यहाँ पे देख, एक लाइन लिखा होता है, यहाँ पे एक लाइन लिखा होता है कि रैंडम एक्सपेरिमेंट। तो जो भी आप यहाँ पे क्वेश्चंस, जो भी PROBABILITY के क्वेश्चंस करते हो, वो सभी जो भी थ्योरम्स यहाँ पे वैलिड है वो सभी रैंडम एक्सपेरिमेंट के लिए वैलिड है। तो ऐसा कोई भी एक्सपेरिमेंट यहाँ पर आपसे नहीं पूछा जाएगा जिसमें फेस को अप कर दिया जाएगा या डाउन कर दिया जाएगा। क्लियर है?
समझ रहे हो प्रत्युष? इसलिए फेसिंग अप वगैरह लिखोगे तो इससे कुछ निकल नहीं पाएगा, ठीक है ना। आपको बताना पड़ेगा कि वेटेड कॉइन है कि क्या। चांस की बात कर रहे हो, फिफ्टी, एक तरह का फिर वेटेड कॉइन हो गया, एक तरह का फिर वेटेड कॉइन हो गया प्रत्युष, ठीक है। तो वेटेड कॉइन में फिर अलग अलग PROBABILITY निकाल सकते हो। उसका ये मतलब नहीं होगा कि हमने फेस को अप रखा या डाउन रखा, उससे फिर मतलब नहीं होगा। अगर अप रखा या डाउन रखा तो ये अनफेयर एक्सपेरिमेंट हो गया। अनफेयर एक्सपेरिमेंट के लिए कोई भी यहाँ पे कॉन्सेप्ट यूज नहीं हो रहा है, सभी रैंडम एक्सपेरिमेंट के लिए हो रहे हैं। तो इसका टर्म अगर मान लीजिए है भी तो आपने मतलब स्टेटमेंट में सही नहीं लिखा, फेसिंग अप से कुछ नहीं निकलने वाला है। आपको बोलना पड़ेगा वेटेड कॉइन है जिसमें इक्यावन परसेंट या थ्री टाइम्स, मतलब पाँच बार कॉइन कर रहे हैं तो थ्री टाइम्स हेड आ रहा है, तो आप बोल सकते हो कि वेटेड कॉइन है जिसमें PROBABILITY ऑफ हेड जो है थ्री बाई फाइव है, ठीक है। इस तरह से टर्मिनोलॉजी यूज करना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, थर्सडे को मैं यहीं पे रहूँगा, थर्सडे को ऑनलाइन ही है आपका, तो मैं करवाऊँगा, लेकिन अगर कोई भी वैसा डाउट है तो टेस्ट देने आओगे, टेस्ट के बाद पूछ लेना, मैं यहीं पे रहूँगा टेस्ट के समय, ठीक है। क्योंकि ये पर्सनली क्या बोल पा रहे हो वैसा कम्युनिकेशन से ही सही हो पाएगा, ये जो पूछना चाहते हो एग्जैक्टली, ठीक है। हाँ ठीक है, यहीं पे बता देना। ओके, देखते हैं उस समय रहता है कि नहीं। चलो बाय।